नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 14 नवंबर 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक_राशिफल लेकर। वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का यह कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज गुरुवार है, कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की आज त्रयोदशी तिथि है, जो प्रातः नौ बजकर के तैंतालीस मिनट तक है और इसके पश्चात चतुर्दशी है। अश्विनी नक्षत्र है, सिद्धि योग तैतिल करण है। बात हुई पंचांग की। चंद्रमा आज मेष राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के बीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के चार मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज वैकुंठ चतुर्दशी है और आज काशी स्थित मणिकर्णिका तीर्थ का स्नान अत्यंत पुण्य फलकारी माना गया है। वर्ष में केवल आज के ही दिन भोलेनाथ को तुलसी पत्र अर्पित किया जाता है। ये हर एवं हरि के एकाकार होने का पर्व है। तो यदि आपके घर में भोलेनाथ हैं, शिवलिंग है, नर्मदेश्वर शिवलिंग है, तो आज उन पर तुलसी पत्र आप अर्पित कर सकते हैं, करिए। वर्ष में बाकी किसी और दिन भोलेनाथ पर तुलसी अर्पित नहीं किया जा सकता है।
क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? कैसा? धन तो आता है पर टिक नहीं पाता। हालांकि ये योग ऐसा नहीं है जिसे हम ऐसे कहें कि जातक के पास धन आता है फिर टिकता नहीं और फिर बहुत दिक्कत के बाद, बहुत विलंब के बाद ही उनको धन प्राप्त हो जाता है। नहीं, आज का सूत्र थोड़ा अलग है। आज का सूत्र ऐसा है कि जातक के पास धन तो बार-बार आता है पर टिकता नहीं है, यानी धनागमन होता रहेगा पर टिकेगा नहीं। आज एक ऐसे दिव्य सूत्र की चर्चा हम करने जा रहे हैं, साथ ही साथ उसके उपाय के लिए भी हम चर्चा करेंगे। आज आठ ऐसे दिव्य ज्योतिषीय सूत्र की चर्चा लेकर के मैं आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं, जिनका आपकी जन्म कुंडली में होना इस बात की सूचना है कि धन तो आपके पास बार-बार आएंगे, पर किसी न किसी कारणवशात वो धन बार-बार चला भी जाएगा और हो सकता है वो आपकी कुछ गलतियों के कारण, कुछ कमियों के कारण। तो दिव्य महाप्रयोग आज का बड़ा ही दिव्य ज्ञानवर्धक है। अगर आपकी कुंडली में तो फिर उसके लिए उपाय भी आपको जान लेना चाहिए। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। चंद्रमा मेष में है और गुरु वक्र अवस्था में वृषभ में संचरण कर रहे हैं। मंगल कर्क में तो वहीं केतु कन्या में। सूर्य का संचरण तुला में है, बुध वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, शुक्र धनु में, शनिदेव वक्र अवस्था में कुंभ में, राहु मीन में। यह है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में चंद्रमा का जो आज संचरण है वो केतु के नक्षत्र में है, अश्विनी नक्षत्र में। तो केतु के नक्षत्र में संचरण करे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं, बाकी की ये ग्रह स्थितियां आपको किस तरह से प्रभावित करने वाली हैं, कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है, कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप, कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिससे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों पर चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी दैनिक_राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपकी जन्मराशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की।
19 नवंबर दिन मंगलवार। प्रिय दर्शकों, उस दिन एक ही मुहूर्त है और बेहद श्रेष्ठ मुहूर्त है, वो है रोग विमुक्ति स्नान का मुहूर्त। शेष उस दिन कोई और मुहूर्त नहीं है। वैसे तो उस दिन आप पूरे दिन स्नान कभी भी कर सकते हैं, इस प्रक्रिया का पालन कर सकते हैं जो मैं सदैव बताया करता हूं। विशेष करके प्रातः काल ही आपको ये प्रयोग कर लेना चाहिए। जब आप स्नान करने का समय जानते हैं, सूर्योदय के करीब में लगभग एक घंटे तक आप इस प्रयोग को कर लीजिए, यानी सूर्य प्रातः साढ़े छह से साढ़े सात के बीच आप इस प्रयोग को एक बार कर लीजिए। करना क्या है आप जानते हैं। स्नान के जल में पहले तो आप नीम का पत्ता कहीं से लाइए और उस नीम के पत्ते को जल में डाल करके उबाल लीजिए और उसी जल से स्नान करिए। नहीं है तो अशोक के पत्ते से भी आप ऐसा कर सकते हैं, और ये भी नहीं है तो फिर आप एक खड़ी हल्दी को जल में डाल करके उस जल को उबाल लीजिए और उसी जल से स्नान करिए। याद रखिएगा, ये रोग विमुक्ति स्नान का मुहूर्त बड़ा ही महत्वपूर्ण है और ये अवसर जब भी मिले, पहले तो हमेशा मिलता नहीं है, और जब भी मिले आपको इसको व्यर्थ नहीं जाने देना चाहिए। इस समय विशेष में स्नान करने भर मात्र से रोग से मुक्ति मिलती है। अब मैं यहां एक और बात आपको बताना चाहता हूं। देखिए, अगर कोई भयंकर रोग आपको लगा है और आज आपने स्नान कर लिया और कल आप सोचने लगे कि अब तो कहां रोग मुक्त हुआ, नहीं, ऐसा मत सोचिए। आप इस समय में जब जब मैं बताता हूं, अभी पहले तो कई बार आप लगातार राशिफल देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं, उसमें भी हमेशा ये मुहूर्त नहीं मिलता है। जब भी मिले, अच्छा, क्या ये रोगी ही केवल नहा सकते हैं या स्वस्थ भी? स्वस्थ नहाए तो इससे बेहतर क्या है। रोगी नहाए ठीक है, लेकिन श्रेष्ठ है स्वस्थ नहाए। क्यों? क्योंकि ऐसी नौबत ही ना आए कि फिर उसको इस समय विशेष में नहाना पड़े। आप स्वस्थ हैं तो अवश्य नहाइए, रोगी का नहाना तो ठीक है, वो तो रोग का मुक्ति का स्नान है ही है ये। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। उससे पूर्व वो जानकारी दे दूं, इस लिंक को एक बार क्लिक करिए। ये एक प्लेलिस्ट है ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम का, ये मेरे चैनल पर उपलब्ध है। इस प्लेलिस्ट के सभी नए पुराने वीडियोज एक एक करके देखिए और विश्वास मानिए। अगर आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिष को सीखकर अपने जीवन को सफल बनाना चाहते हैं, आसान बनाना चाहते हैं, सहज बनाना चाहते हैं, तो ये प्लेलिस्ट आपके लिए बेहद उपयोगी है। और यदि आप ज्योतिष को भली भांति सीखना चाहते हैं, अपने अपने परिवार के सदस्यों की कुंडली अध्ययन करना चाहते हैं, तब भी ये प्लेलिस्ट आपके काम आने वाला है। चलिए आज के दिव्य सूत्र की ओर चलते हैं। आज आठ ऐसे सूत्र आपको उपाय सहित बताने जा रहा हूं जिनका आपकी कुंडली में होना इस बात की सूचना है कि धन आएंगे, बार बार आएंगे, पर आकर के चले जाएंगे। क्या है सूत्र, जान लीजिए।
प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में यदि दूसरे भाव में, धन भाव में राहु हो तो ऐसे जातक के पास धन जितना जल्दी आता है उतनी ही तीव्र गति से धन चला जाता है। ऐसे जातक के पास धन टिकता नहीं है। अगर आपकी कुंडली के दूसरे भाव में राहु हैं तो राहु के प्रभाव को संतुलित रखने के लिए पहले तो आपको एक ही मूल उपाय आपको करना है, नीला रंग, इससे जरा परहेज करिए। अगर आपका धन बहुत जल्दी खर्च हो रहा है तो आपको कोई विशेष उपाय नहीं बता रहा हूं इससे ज्यादा कि आप नीले रंग का इस्तेमाल ना करिए, नीला रंग ना पहनिए। यदि जन्म कुंडली में लग्नेश पर केतु की दृष्टि पड़ जाए, कोई भी दृष्टि केतु की, चाहे वो पांचवी हो, सातवीं हो या नौवीं हो, तो भी जातक का धन बार बार अप्रत्याशित कारणों में खर्च हो जाता है। चाहे वो स्वास्थ्य की समस्या हो, अचानक आई कोई समस्या हो जिसमें उनके पैसे व्यर्थ ही खर्च हो जाते हैं। मंगलवार को मसूर की दाल, जो लाल मसूर है, इसकी दाल का दान करिए, आपको लाभ हो जाएगा। जन्म कुंडली के बारहवें भाव में शुक्र और राहु की युति यदि हो किसी भी कुंडली में, तो ऐसे जातक के विलासिता के ऊपर अत्यधिक खर्च या कहीं ना कहीं कई बार उनका खर्च ही ऐसा होता है कि जितनी जल्दी उनके पास धन आता है उतना ही जल्दी धन समाप्त हो जाता है, यानी समा-, कमाई हुई संपत्ति शीघ्र उनसे दूर हो जाती है। अगर आपकी जन्म कुंडली के बारहवें भाव में शुक्र राहु की युति है तो शुक्रवार के दिन तुलसी जी के पौधे की पूजा करिए और पौधे में जल अर्पित करिए, लाभ होगा। यदि जन्म कुंडली के दूसरे भाव पर मंगल और शनि दोनों की कोई भी दृष्टि पड़ रही हो, आप जानते हैं मंगल की तीन दृष्टियां होती हैं, जहां से बैठते हैं तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि डालते हैं शनि, मंगल मैंने बोला शनि और मंगल जहां होते हैं वहां से चौथी, सातवीं और आठवीं दृष्टि डालते हैं। अब इनमें से कोई भी दृष्टि यदि जन्म कुंडली के दूसरे भाव पर पड़ रही है तब भी जातक के पास धन कई स्रोतों से आता है, लेकिन जैसे आएगा उसी तीव्र गति से वो खर्च हो जाता है। कई बार विवाद के कारण भी उनका धन बहुत तीव्र गति से जाता है। नहीं, विवाद के कारण का मतलब है कि कोर्ट कचहरी, लड़ाई झगड़ा इत्यादि में भी उनका धन व्यर्थ बर्बाद होता है। मंगलवार के दिन याद रखिएगा, मंगलवार के दिन आपको सरसों तेल का दान शनि मंदिर में करना चाहिए। अगर कोई शनि भगवान का मंदिर है तो मंगलवार के दिन, शनिवार के दिन नहीं, मंगलवार के दिन, या फिर अगर ऐसा कुछ नहीं तो हनुमान जी के मंदिर में भी आप ये तेल दान कर सकते हैं। पंचम भाव में राहु और चंद्रमा की युति यदि हो तो व्यक्ति के जो धन है वो कई बार उनके द्वारा गलत निर्णय, विशेष करके शेयर, सट्टा निवेश इत्यादि में निवेश कर देने के चलते, भ्रमित होने के चलते जिस तीव्र गति से कमाते हैं, यानी आज उन्होंने शेयर मार्केट में लगाया और कल उनको दिखाई पड़ेगा उनके अकाउंट में अच्छा पैसा आ गया है, परसों दिखाई पड़ेगा सब गया। तो जिस तीव्र गति से आता है उसी तीव्र गति से निकल जाता है। शिवलिंग पर सोमवार के दिन आपको जल अर्पित करना चाहिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। और जन्म कुंडली के षष्ठ में शुक्र और शनि का प्रभाव, जन्म कुंडली के षष्ठ में शुक्र पर शनि की दृष्टि हो अथवा जन्म कुंडली में शुक्र शनि की युति षष्ठ में हो, तब भी जातक के पास जो धन आता है वो बड़ी तीव्र गति से आता है, लेकिन जिस तीव्र गति से आता है उसी तीव्र गति से धन चला भी जाता है। फलतः जातक धन संचित नहीं कर पाता। शुक्रवार के दिन काले उड़द का दान गरीबों को अगर आप करें तो आपको इस परेशानी से शीघ्र मुक्ति मिलेगी। और जन्म कुंडली का नवम भाव, भाग्य भाव, प्रिय दर्शकों, नवम भाव पर भी मंगल और शनि की दृष्टि यदि पड़े तो भी जातक कई बार आर्थिक कोई ऐसा निर्णय ले लेता है, इन्वेस्टमेंट का बड़ा निर्णय ले लेता है जिसमें अनिश्चितता होती है। और बस अनिश्चितता का तो एक ही अर्थ है, यो ध्रुवाणी परित्यज्य, जो ध्रुव को छोड़कर अध्रुव की ओर जाता है। ऐसी स्थिति में भी जातक के पास जिस तीव्र गति से धन दिखाई पड़ता है कि हाँ आज तो जबरदस्त धन आ गया, बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है कि अभी धन आ गया, दिखाई पड़ा और कल ही चला गया, ये उन लोगों के लिए है। मंगलवार के दिन गुड़ का दान करिए। और एकादश भाव में शुक्र केतु की युति हो तब भी जातक के पास जिस तीव्र गति से धन आता है उसी तीव्र गति से, चाहे वो विलासिता हो या कोई अप्रत्याशित खर्च, धन लंबे समय तक आपके पास नहीं टिक पाएगा। उपाय बताता हूं, शुक्रवार के दिन एक जलदार नारियल बहते जल में प्रवाहित करिए, आपको इस समस्या से मुक्ति मिलेगी। मैंने आठ ऐसे सूत्र बताए जिसके बारे में मैं पहले कह देना चाहता हूं कि यह योग दरिद्र योग नहीं है। इस योग के जातकों के पास धन नहीं होगा, न ऐसा शास्त्रकार कहते हैं, न ऐसा देखने में आता है। इस योग का जो परिणाम है, प्रभाव है, वो यही है कि जिस तीव्र गति से जातक के पास धन आता है उसी तीव्र गति से धन उनके हाथ से निकल जाता है, वो धन को रोक नहीं पाते हैं, ये समस्या उत्पन्न होती है। तो आशा करता हूं ये योग अगर आपकी कुंडली में एक भी आठ में से कोई भी एक सूत्र घटित हो रहा है तो जो उपाय मैंने बताया है आपके लिए वो उपाय कर लीजिएगा, आपकी ये परेशानी दूर हो जाएगी। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर ही आज संचरण कर रहे हैं। केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है पूरे दिन। आज सर्प का ध्यान करिए, सर्प देवता का ध्यान करिए। आज किसी मिट्टी के दिए में थोड़ा काला उड़द डाल दीजिए और उसके ऊपर एक कपूर रख करके जला दीजिए और बोलिए सर्पेभ्यो नमः। सकारात्मक विचार मन में उत्पन्न होने लगेंगे। कार्य क्षेत्र में जो भी बाधाएं परेशानियां आ रही थी वो दूर होने लगेंगी। सफलता का मार्ग खुल जाएगा। और कार्यक्षेत्र में किसी बड़े परिवर्तन के इंतजार में थे तो आपका ये इंतजार पूर्ण हो जाएगा। बाकी व्यवसायियों की यदि बात करूं तो व्यवसायिक दृष्टिकोण से आज का दिन ठीक है। कहीं पैसा फंसा हुआ था वो वापस आता दिखाई पड़ रहा है। आर्थिक दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। किसी भी मामले में आपको जल्दबाजी, अति उतावलेपन से बचना चाहिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा और जीवन साथी हो या प्रेमी, दोनों की भावनाओं का आज आपको सम्मान करना चाहिए। आज विपरीत का सम्मान स्त्री पुरुष दोनों करें। स्त्री पुरुष का, पुरुष स्त्री का विपरीत का सम्मान करें और अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें, जिसमें पेट का ख्याल रखना सबसे अधिक अनिवार्य है। भोजन समय पर करिए और बहुत अधिक मसालेदार भोजन से आज आपको बचना चाहिए। लकी अंक सात है आपके लिए और लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। निवेश आप करिए। बात वृषभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज बारहवें का संबंध है। केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण। आज अपने कुल देवता का ध्यान करिए। कुल देवता का ध्यान करके हनुमान जी के मंदिर में एक यज्ञोपवीत कुल देवता के नाम से जाकर के आज अर्पित कराइए। घी का दिया कुल देवता के नाम से जलाइए। किसी बड़ी समस्या परेशानी में उलझे हुए थे, परेशान थे तो उससे मुक्ति मिलेगी। और सबसे बड़ी बात, आज आपकी प्रतिभा का सम्मान होगा और प्रतिभा दिखाने का अवसर मिलेगा। ऐसे अवसर आपको मिलेंगे जिसका आप खूब लाभ उठा सकते हैं। किसी बड़ी समस्या से जूझ रहे थे, उससे आपको मुक्ति मिलेगी। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। आर्थिक दृष्टिकोण से भी आज का दिन ठीक है, बस किसी भी तरह की लापरवाही नहीं होनी चाहिए। यात्रा बहुत सावधानी के साथ करिए और किसी को धन उधार मत दीजिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा तो वहीं जीवन साथी का सहयोग आपको प्राप्त होगा। प्रेमियों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जिन लोगों को अनिद्रा की शिकायत है, जो लोग एंजाइटी डिप्रेशन के रोगी हैं, वो अपने स्वास्थ्य को लेकर के बेहद सजग और सचेत रहें। सावधानी बेहद आवश्यक है। लकी अंक दो और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश आप करें, जानकार की राय से करेंगे तो लाभ में रहेंगे। मिथुन के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज तीसरे में संचरण कर रहे हैं। केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज के दिन को श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए आज काले तिल का सेवन प्रातःकाल करिए, यह आपके लिए बहुत अच्छा होगा। एक चुटकी और दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ कर लीजिए, यह भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा। दिन का पूर्वार्ध हो या दिन का उत्तरार्ध, दोनों आपके लिए बढ़िया होगा। और जो भी महत्वपूर्ण फैसला करना चाहते हैं, ऐसा फैसला जिसको करने से लंबे समय तक आपको लाभ मिलने वाला है, ऐसे फैसले आज आपको करने चाहिए। करियर को लेकर के किसी तरह की कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। मित्र की मदद से करियर को लेकर के यदि कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी और करियर से संबंधित सही समाधान मिलेगा। नौकरी करने वालों के लिए दिन अच्छा है, इंटरव्यू इत्यादि देने जा रहे हैं तो सफलता मिलेगी। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं सफलता प्रदायक कहूंगा। इनकम में आपकी वृद्धि दिखाई पड़ रही है और पूर्व से चली आ रही कोई समस्या थी उसका हल मिल जाएगा। बस बाहर के भोजन से आपको बचना होगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। और बात यदि दाम्पत्य जीवन की करें तो दाम्पत्य जीवन यदि किसी तरह का कोई तनाव है, किसी पुरानी बात को लेकर के विवाद हुआ है या लंबे समय से विवाद चला आ रहा है, तो वो स्थिति आज हल हो सकती है, उसको ठीक किया जा सकता है। विद्यार्थियों की बात करूं तो आलस्य से आज आपको बचना होगा। वैसे विद्यार्थियों के लिए दिन ठीक है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है, नजर दोष की शिकायत दिखाई पड़ रही है।
सबसे जरूरी बात आज मिथुन राशि के जातक ध्यान रखें, आज आपको नजर बहुत लगने वाली है, तो अपनी बातों को जरा गुप्त रखने का भी प्रयत्न करिएगा। लकी अंक एक और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश आप करें। कर्क के जातकों का दिन बहुत अच्छा है। आज भुवन भास्कर को अर्घ दीजिए, जल में लाल चंदन मिला करके लाल चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए, सफलता आपको मिलेगी। आज यूं समझ लीजिए कि आपके सभी जरूरी काम एक एक करके पूर्ण होंगे। इनकम में वृद्धि की योग है, सोचे हुए सभी काम पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। नौकरी, परिवार, व्यापार, हर मामले में दिन श्रेष्ठ है। व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा है। कार्यस्थल पर उच्चाधिकारियों से सहयोग मिलेगा, कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी मिलने वाली है। व्यापार में ये नौकरी पेशा लोगों के लिए और व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है। कहीं कोई पैसा उलझा हुआ था, कहीं कोई काम उलझा हुआ था, वो भी सुलझने वाला है। आर्थिक तंगी से जूझ रहे थे तो उससे मुक्ति मिलने, मिलने वाली। कुल मिलाकर के दिन बहुत अच्छा है। बस इतना ही समझ लीजिए कि किसी तरह के गैर कानूनी काम का हिस्सा आपको नहीं बनना है, किसी विवाद का हिस्सा मत बनिए। बाकी करियर को लेकर के कोई चिंता ना करे विद्यार्थी, दिन अच्छा है। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन श्रेष्ठ परिणाम लेकर के आ रहा है। धन की चिंता को लेकर के चिंतित थे तो इस चिंता से भी आज मुक्ति मिलेगी। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज हल्का पीला है। लाल रंग का इस्तेमाल भी आज आपके लिए फायदेमंद होगा। सिंह के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आज आपके नवम में संचरण कर रहे हैं। केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है, दिन बहुत अच्छा है। प्रातःकाल स्नान के जल में थोड़ा सा एक चुटकी हल्दी डाल करके स्नान करेगा। केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए और अपने भोजन में से थोड़ा सा अंश निकाल करके कुत्ते को भी दे दीजिए, भाग्य का साथ मिलने लगेगा। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी और लाभ का नया जरिया आपको प्राप्त होगा। पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयत्न कर रहे हैं तो सफलता मिल जाएगी और बाकी कार्यस्थल पर भी दिन अच्छा है। किसी भी प्रकार के जल्दबाजी में न पड़े, अपना व्यवहार आज संतुलित रखें। व्यापारियों की बात कर लें तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। जहां धन लाभ के योग हैं वहीं रुका हुआ पैसा वापस आता दिखाई पड़ रहा है। परंतु याद रखें, सिंह राशि के जातक कार्यस्थल पर आज बहुत अधिक क्रोध से बचिए। क्रोध के कारण आपके काम बिगड़ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन मधुर, प्रेम संबंध में भी स्थिरता और विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता। स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। यानी कुल मिलाकर के सिंह के जातकों का दिन अच्छा है। लकी अंक सात है आपके लिए, लकी कलर सफेद। निवेश आप अवश्य करिए। कन्या के जातक आज जरा सजग सचेत रहें। आज के दिन को श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए साफ सुथरा वस्त्र पहनिएगा, इत्र का इस्तेमाल करिएगा, बासी भोजन मत करिए, सबसे हंसी खुशी मिलिए, सबसे प्रेम पूर्वक व्यवहार करिए। आज व्यवहार पर ही पूरा आपका दिन टिका हुआ है। हर कार्य में बाधा, छोटी मोटी बाधा, परेशानी उत्पन्न होने वाली है। सोचे हुए कार्य वक्त पर न हो पाने के कारण परेशान होंगे। तो वहीं परिवार के सदस्यों का भी बहुत कोई साथ मिलता नहीं दिखाई पड़ रहा है। सबसे जरूरी है अपने कार्य के प्रति ईमानदार रहिए और जो भी कार्य करिए पूरे संयम के साथ करिए।
स्वास्थ्य को लेकर के भी चिंता है। शाम होते होते स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है। अचल संपत्ति से संबंधित कार्य न करें, कर रहे हैं तो उसमें जल्दबाजी न करें, बहुत अधिक दिखावे से बचिए, किसी को धन उधार मत दीजिए, नया व्यापार शुरू मत करिए। बिना सोचे समझे हर बात में बोलना, टीका टिप्पणी करना आज आपको मुसीबत में डालेगा। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से देखें तो प्रेम संबंध में भी नोकझोंक की स्थिति दिखाई पड़ रही है और विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता मिलने में अधिक संघर्ष लगेगा, अधिक परिश्रम लगेगा। स्वास्थ्य के मामले में भी सावधानी जरूरी है। कफ जन्य रोग की संभावना है। स्वास्थ्य को लेकर के परेशानी तो दिख ही रही है। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश ना करें। तुला के जातकों की बात कर लें तो आज के दिन को श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए स्नान के जल में थोड़ा दही मिला लीजिए, हो सके तो सफेद चंदन भी मिलाइए। सफेद चंदन या दही दोनों में से कोई भी एक चीज मिला सकते हैं, उससे भी काम बनेगा। पार्टनर का सम्मान करिए, पार्टनर के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए, सबका सम्मान करिए। बाकी धन संबंधी मामलों में कहीं कोई चिंता परेशानी चली आ रही थी तो समझ लीजिए वो चिंता दूर होगी, भाग्य का साथ मिलेगा। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। व्यापारियों के लिए आज का दिन विशेष श्रेष्ठ है। व्यापार में तेजी दिखाई पड़ रही है, धन लाभ के योग है, कोई बड़ी डील आपकी होने वाली है। तो ऋण से मुक्ति के लिए प्रयत्न कर रहे तो, थे तो भी सफलता मिलेगी। किसी से झूठा वादा मत करिए। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। प्रेमियों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो विद्यार्थियों के लिए भी दिन ठीक दिखाई पड़ रहा है। जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग भी मिल जाएगा। लकी अंक एक और लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है और निवेश आप अवश्य करिए। बात वृश्चिक की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा और राशि से आपके आज षष्ठ में संचरण कर रहे हैं। स्नान के जल में पांच दूर्वा, ये दूर्वा घास होता है, स्नान के जल में डाल लीजिए और उसी जल से स्नान करिए। कोई भी बड़ा निर्णय करना चाहते हैं तो पहले शांति से विचार कर लीजिए। किसी की बातों में आकर के, किसी के प्रभाव से प्रभावित होकर के कोई निर्णय मत लीजिएगा। निर्णय लेने में बहुत सावधानी बरतिएगा। किसी बड़ी समस्या से जूझ रहे थे, तनाव या परेशानी से जूझ रहे थे, उससे आपको मुक्ति मिलेगी और सोचे हुए काम भी आपके पूर्ण होंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन को मैं अच्छा कहूंगा। कार्यक्षेत्र में कोई बड़ी अतिरिक्त जिम्मेदारी पर बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली है, लाभप्रद जिम्मेदारी। और नई नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो भी आपको सफलता मिलने वाली है। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी आज का दिन बहुत अच्छा है। यात्रा आपके लिए लाभप्रद होने वाली है। आज बस वृश्चिक राशि के जातक एक मूल मंत्र याद रखें, जल्दबाजी कहीं नहीं करनी है। जल्दबाजी में किए गए फैसले और जल्दबाजी में किए गए कार्य के कारण आपको केवल नुकसान होगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। और विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत श्रेष्ठ कहूंगा। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हों, जो लोग रक्तजन्य समस्या से ग्रसित ग्रसित हैं वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। लकी अंक विशेष रूप से लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश आप अवश्य करिए।
बात धनु की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज पंचम में संचरण कर रहे हैं। पितरों का ध्यान करिए, पितरों को प्रणाम करिए, पितरों की कृपा आज आपके लिए बेहद खास सिद्ध होने वाली है। पितृभ्यो नमः ये मंत्र बोलकर और तब घर में दक्षिण दिशा की ओर दिया का मुंह कैसे करना है, तो दिया का मुंह दक्षिण की ओर कर देना है। एक दिया जलाइए, कोई खुशखबरी आपको मिलेगी, लाभ के योग बनेंगे, संतान पक्ष के से खुशखबरी और भाग्य भी आज आपका बेहद सहयोगी हो जाएगा। बाकी कार्यक्षेत्र में आपकी कोई महत्वाकांक्षा पूर्ण होने वाली है, बस हर संभव कोशिश आज आपको करनी है। कार्यक्षेत्र में देखें तो दिन बेहद सुखद रहने वाला है, सहयोग प्राप्त होगा, व्यापारियों को व्यापार में लाभ होगा। साझेदारी में व्यापार करते हैं तो यहां भी आपको फायदा मिलने वाला है, पर जरूरत से ज्यादा बोलना आज आपके हित में नहीं है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। और बाकी अगर आपके दाम्पत्य जीवन की चर्चा करें तो दाम्पत्य जीवन भी बेहद मधुर रहने वाला है। प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थियों को खूब सफलता मिलते दिखाई पड़ रही है, यानी कि अगर कोई परीक्षा आपने दे रखी थी तो सफलता तय है। और स्वास्थ्य के मामले में जिन लोगों को गैस एसिडिटी की शिकायत रहती है वो अपना ध्यान रखें। लकी अंक चार और लकी कलर आपके लिए आज नारंगी है। निवेश करिए। मकर के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज चतुर्थ का संचरण। आज शिव मंदिर में जाकर के शिवलिंग पर थोड़ा शहद अर्पित करिए और साथ ही साथ शिव मंदिर में शिवलिंग के ऊपर जो नाग होता है, नाग के ऊपर भी थोड़ा शहद चढ़ाइए, फायदा मिलेगा। लोग आज आपसे प्रभावित होंगे और जो आपके पीठ पीछे षड्यंत्र रचते हैं, आपको नुकसान पहुंचाने के लिए तैयारी करते हैं नाना प्रकार की, उनसे बहुत आज आपको राहत मिलेगा। ये प्रयोग कर लीजिएगा। परिवार के साथ कहीं घूमने जाने का आज प्रोग्राम बना रहे हैं, बहुत अच्छा है, पर मन की बात हर किसी से शेयर मत करिएगा। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। व्यापार से संबंधित कोई परेशानी थी वो दूर हो जाएगी और कोई दिक्कत थी तो उसका निपटारा शीघ्र होने वाला है। जीवन साथी की सलाह को अवश्य मानिएगा। बाकी आपका पारिवारिक जीवन सुखद दिखाई पड़ रहा है। पारिवारिक जीवन में कोई समस्या थी उसका हल मिल जाएगा। जीवन साथी से ऐसा व्यवहार मत करिए जो जीवन साथी को दुखी करे। लव लाइफ आज का दिन के दिन के दृष्टिकोण से देखें तो बढ़िया है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। बस मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी होगी आपको और आपका मन है कि एक्स्ट्रा चीज़ों में ज़्यादा लगेगा, पढ़ाई में कम लगेगा। आज लापरवाही भी थोड़ी ज़्यादा होगी विद्यार्थियों से। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज सफ़ेद है और निवेश आप करें। कुंभ के जातकों का दिन सर्वश्रेष्ठ है। यक्षेभ्यो नमः इस मंत्र को आज प्रातःकाल इक्कीस बार बोलिए, बस आपकी सारी समस्याओं का समाधान इसी से हो जाएगा। बेड से अपना पुरुष बायां और स्त्री दाहिना पैर अगर पहली बार जमीन पर रखे आज और मंत्र बोले यक्षेभ्यो नमः, दिन बहुत अच्छा जाएगा। बाकी गोचर कुंडली की स्थिति बहुत अच्छा है। तीसरे का चंद्रमा जो केतु के नक्षत्र में मेहनत के अनुकूल आपको सफलता दिलाएगा और किसी समस्या से जूझ रहे थे उस समस्या से मुक्ति, बड़ा फायदा होगा और सोचे हुए काम पूर्ण होंगे। नई नौकरी या नौकरी में प्रमोशन, अच्छे ऑफर आपको मिलेंगे। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, तो वहीं जमीन जायदाद से संबंधित कार्यों को करने के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। बिना सोचे समझे अपने मन की बात हर किसी से शेयर करने से आपको बचना चाहिए। प्रेम संबंध में तनाव दिखाई पड़ रहा है, वैसे दाम्पत्य जीवन आपका पूरी तरह से सुखमय। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बेहद सफलता प्रदायक है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ती। यानी कुल मिलाकर के देखें तो कुंभ के जातकों का दिन सबसे ऊपर दिख रहा है। आज लकी अंक नौ और लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। निवेश अवश्य करिएगा। और वहीं मीन के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज दूसरे का संबंध बन रहा है। आज कच्चा दूध आपको गाय का मिल जाए गोदुग्ध में थोड़ा शक्कर डाल करके शिवलिंग पर चढ़ाइए, आपका काम बनेगा। हाँ, मूल मंत्र के याद रखिए, आज का काम आज ही करना है, कल पर नहीं टालना, नहीं तो परिस्थितियां आपके विपक्ष में होंगी। जो भी मौका मिले उस मौके का लाभ उठाइए। और कार्यस्थल पर सबसे जरूरी है विनम्र रहना, सबसे सहयोगपूर्ण व्यवहार करना। उच्चाधिकारी आज आपसे प्रभावित रहने वाले हैं। वाणी पर नियंत्रण जितना हो सके अधिक से अधिक करिएगा, क्योंकि वाणी पर नियंत्रण रख करके आप अपने सभी काम एक एक करके पूर्ण करा सकते हैं। जहां धन लाभ के योग बन रहे हैं वहीं सोचे हुए काम भी वक्त रहते पूर्ण होंगे। लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी आज का दिन अच्छा है और बाकी किसी भी मामले में कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। करियर को लेकर के कोई चिंता है तो वो चिंता दूर होगी। और विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हैं, सफलता प्रदायक है दिन। स्वास्थ्य के मामले में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक दो, लकी कलर सिंदूरी, निवेश आप करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।